कि दोस्तों यह है एवर सोलो डी एंपी एसिक्स हाइफाइ स्ट्रीमर हाइण स्ट्रीमर भी आप इसको कह सकते हो काफी अच्छी के अंदर ही आ जाता है और अभी कि अगर मैं आप से बात करता हूँ तो यह जो प्रोड़क्ट है अभी पूरे वर्ल्ड के अंदर बहुत यादा तेजी से सेल आउट हो रहा है और यह जैसा कि मैंने आपको बताया कि एक आडियो स्ट्रीमर है बट यहां मैं को यह भी कहना चाहूँ का कि एक स्ट्रीमर से कहीं यादा बढ़कर है मिन से स्ट्रीमर होने के साथ साथ में एक हाई निऄ वार्डिकाट का डैक भी है एक हाई कॉलिटी का प्री एंपरिफायर भी है यह ए और एक लोकल सरवर का भी यह काम करता हैम डे अशस्पार number है यह एक चाइनीज ब्रैंड है बट यहां पर एक चीज और मैं आपको कहना चाहूंगा कि हम चाइना को जितनी मर्जी गालिया निकाल लें जितना मर्जी उनके आइटम्स का या उनके प्रोड़क्स का बायकॉट कर लें बट असलियत जो है ना वो यह है कि चाइना के बिना भीया गुजारा भी नहीं है किसी का और आज कल तो यार कुछ चाइनीज ब्रैंड ऐसे हैं जिन्नोंने बड़े बड़े ब्रैंड की लेनी देनी का रखी है जैस से यादा सेल होने वाला प्रोडक्ट इस त्राइम ये है और अगर आप इस ब्रैंड से यानि की εवर सोलो ब्रैंड से यादा वाकिफ नहीं है तो इससे मुझे कोई हैरानी भी नहीं होगी क्योंकि कुछ टाइम तक मुझे भी इस ब्रैंड के बारे में कोई खास जानकारी नहीं थी हमारा एक international WhatsApp ग्रूप है उस ग्रूप के अंदर किसी ने कुछ ताइम पहले इसकी वीडियो डाली जिसमें की दो व्यू मीटर चल रहे थे बड़े अच्छा लगा मुझे देखकर और मेरा दिल जो है वो इसके उपर आगया और मैंने उस बंदे से पूछा कि वह यह है क्या चीज उसने मुझे बताया इसके बारे में फिर मैंने इसके उपर रिसर्च करना शुरू किया तो तब मुझे पता लगा कि इसकी जो लुक है इतनी सेक्सी बनाई गई है वो तो है यह बट जो इसकी परफॉर्मेंस है ना वो भी काफी आदा कूल है तो दोस्तों आ आप अपने लाइक को नहीं रोक पाओगे सो आज मैं आपसे यह कहूंगा कि पहले ही वीडियो को लाइक कर दो इंडिया का पहला रिव्यू यह होने जा रहा है और प्लीज मुझे आपकी सपोर्ट भी चाहिए आप इस वीडियो को प्लीज और प्लीज यादा से यादा श इन सभी सेक्षेंज की बात मैं आपसे इस वीडियो के अंडर करने जा रहा हूँ तो सबसे पहले हम इसे अंबॉक्स कर लेते हैं और देखते हैं कि हमें इसके अंदर क्या-क्या चीजे मिलती हैं और उसके बाद हम एक-एक चीज की डिटेल में बात करेंगे तो चलिए मैं कर लेता हूं इसे open so packing की बात मैं करूं तो packing बहुत यादा sexy look में बनाई गई है काफी यादा जबरदस अच्छी look packing की ही लग रही है और इसे हम open कर लेते हैं तो open करने के बाद ऊपर ever solo का ये कोई guide मिल जाती है प्रेम पत्र जिसे की मैं अक्सर बोला करता हूं तो यह आप read कर सकते हैं अगर करना चाहें तो इसके बाद इसे हम फिलाल side पर करेंगी अभी उसके बाद हमें main device जो है वो मिल रही है और यहाँ पर box भी दिया गया है तो box को हम पहले निकालते हैं कि क्या है इसके अंदर तो यह box हमें मिल जाता है जिसके अंदर हमें एक power code दी गई है और एक हमें यह USB type A to type B की cable मिल जाती है और एक हमें मिलता है यह छोटा सा screw driver अब यह screw driver किस लिए दिया गया है यह मैं आपको आपके चलके बताऊंगा तो यह जो accessories है यह हमें इसमें मिल जाती है उसके बाद आजाती है हमारी main item जिसको की एक घूंगट के अंदर डाल कर रखा गया है तो यह एक bag बना कर दिया गया है हमें इसे मैं बाहर निकाल लेता हूँ तो यहां पर देखिए इसे मैंने बाहर निकाल लिया और मुझसे गलती हो गई है कि मैंने gloves नहीं पहने है क्योंकि इसकी जो body है ना वो इतनी यादा smooth look में बनाई गई है कि जो मेरे finger prints है वही इसके उपर छपने शुरू हो जाएंगी सो सबसे पहले तो मैं gloves डाल लेता हूँ गयार मैंने gloves डाल ली है अब मैं इसे किसी वे फिकर होकर छू सकता हूँ देख सकता हूँ तो यहां पर आप देखोगे तो आपको पता लगेगा कि क्या जबरदस्ट इसकी look बनाई गई है तो यह box को side पर करेंगे पहले तो हम तो सबसे पहले तो मैं बात करना चाहूंगा इसकी look के बारे में तो look ultimate बनाई गई है completely aluminium से यह बना हुआ है CNC मशीन के द्वारा कोई भी जोड़ वोड आपको इसमें नदर नहीं आता है एंड फ्रंट के अंदर आपको brushed aluminium की finishing मिल जाती है और साथ ही साथ यहां पर इसका logo दिया गया है और एक आपको large screen मिलती है 6 inch की इसमें आपको display दी गई है streamer में आप यहीं से कर सकते हो suppose करते है मुझे apple music चलाना है तो मैं यहीं से जाओंगा apple music के अंदर जो screen पर आपको शोर है वो as it is आपके phone पर भी आएगा तो आपको सभी चीजों का पता लगता जाएगा कि आप क्या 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 करना चाते हैं मैं इस गाने को play करना चाहता हूँ तो यहां पर मैं जाता हूँ और इसे play कर देता हूँ तो आप देख सकते हो कि इस तरीके से यहाना play हो गया और जो quality है इसकी display की यार वह भी जबर दस्त है ultimate quality इसमें मिल जाती है आपको और साथ इसके अंदर आपको अलग-अलग type के चीजे मिलती है जैसे कि अगर आप spectrums को यूज करना चाहते हो तो इस तरीके से आप spectrums वाले items के शौकीन है तो उस condition में view meters का use करेंगे आप देख सकते हैं कि यह view meter आपके यहां पर चलने शुरू हो जाते हैं view meters भी अलग-अलग type की हैं आप अपने स्वात के अनुसार चूज कर सकते हैं यहां देख सकते हैं इस तरीके से आपको अलग-अलग view meter मिल जाते हैं तो casting के option में तो यह speed अची दे ही रहा है बट अगर आप इसी की touch को भी use करकते हैं तो वो भी आप quality मेट quality देती है जो speed है वो भी आपको पूरी जबरदस्त मिलती है एंड जब मैंने इसकी specification पड़ी तो वहां पर सबसे पहला जो मेरा ध्यान है ना वो सिरफ इसकी total harmonic distortion पर गया यानि की total harmonic distortion मेरे को तो लगता है कि यह ना भी बताते इसको zero लिख देते ना तब भी enough रहता एंड यहीं इसकी back side पर अगर आप देखोगे तो आपको सभी input and outputs मिल जाते हैं एंड सभी connectors जो हैं वो आपको मिलते हैं gold plated तो चलिए अब ही हम बात करते हैं अगले section की जो की है streamer या operating system मिलता है जिसमें quad core ARM cortex A55 processor का use किया गया है जिसकी मदद से यह बहुत fast and बहुत ही smoothly work करता है और साथ ही आपको इसके अंदर RAM मिल जाती है 4GB की और 32GB का storage मिल जाता है यानि की 32GB इसकी internal storage है जिसकी मदद से आप third party apps को भी इसमें install कर सकते हो जिन apps का option आपको इसके अंदर नह install कर सकते हो साथ इसमें dual clock use की गई है दोनों channels के signal है वो अलग-अलग clock से होकर transfer होते हैं जिसकी वदर से आपको noise नहीं मिलती है और जो data processing की speed है वो भी बहुत यादा improved हो जाती है and streaming की बात अगर करते हैं तो अभी तक के जितने भी apps हैं जितने भी formats हैं उन सभी को यह support करता ह है आप चाहें इस पर wave file सुनें चाहें आप इस पर lossless music प्ले कर रहे हैं चाहें आप इस पर MQA का use कर रहे हैं कुछ भी आप कर रहे हो कोई भी format आप ले करना चाहते हो तो यह सभी formats को support करता है और अभी अगर हम बात करते हैं इसके अंदर दिये गए deck की तो इसमें आपको ESS के dual deck मिल जाते हैं ESS की dual AS9038Q2M चिप सेट का इसमें यूज किया गया है दोनों चैनल के लिए अलग अलग चिप दी गई है जिससे की चैनल का interference बिलकुल ही खतम हो जाता है और आपको मिलती है perfect audio image और यह जो चिप सेट इसमें यूज किया गया है वो एक 32 bit का deck है जिसके अंदर आपको 768 का sample rate मिल जाता है और जैसा मैंने आपको बताया कि आप इसे as a pre amplifier भी यूज कर सकते हो तो इसके अंदर आपको fully balanced pre amplifier देखने को मिलता है तो चाहें आप इसके RCA out को यूज करें चाहें आप इसके XLR को यूज करें दोनों के अंदर ही जो quality है आपको A1 मिल ज SSD drive लगाने का भी option मिल जाता है उसे लगाने के लिए आपको इसे पूरा खोलने की कोई भी जुरूरत नहीं है इसकी back side पर अगर आप देखोगे तो यहां पर एक compartment हमें दिया गया है जिसके अंदर आप SDD को install कर सकते हो और मैंने आपको बताया था कि इसके साथ जो हमें screw driver म इसके अंदर आप अपनी मरजी के गाने डाल सकते हो और उन्हें local server की तरह यूज कर सकते हो और अगर आपके पास में audio CDs की काफी अच्छी collection है और आप नहीं चाते कि मैं इन्हें फैंक दूँ या इन्हें यूज ना करूँ तो इसके साथ वो भी possible है आप अपनी सभी CDs को भ कि उन गानों को आप इसकी SSD drive के अंदर install कर सकते हो और इस method को CD wrapping कहा जाता है और यहां पर friends अगर हम बात करते हैं इसकी quality की इसकी output की sound quality सच में amazing है और मैंने इसे हर एक तरीके से test करकर देखा है जितने भी तरीके हैं इसे test करने के उन सभी तरीकों को मैं इस्तमाल कर चुका पर भी हमने use किया तो अगर आपके पास external deck नहीं है और external pre amplifier नहीं है तो आपको वो लेने की ज़रूरत नहीं है आप इसी से काम चला सकते हो काफी अच्छी output आपको इसमें मिल जाती है बट अगर आपके पास में एक अच्छा और high end quality का deck दिया गया है तो आप उसी को use करें और अगर आपके पास कोई dedicated pre amplifier है तो भी आप उसे use करें बट अगर आपके पास में वो नहीं है और आपको वो खरीद नहीं बढ़ेंगी तो मैं यहां यही suggestion आपको दूँगा कि आप उन्हें खरीदने से पहले एक बार इसी के deck को और इसी की pre को use करकर देखें because मैंने इसे use करकर देखा है और मेरे हिसाब से आपको अलग से पैसे खर्चने की कोई ऐसी जरूरत नहीं है यह हर एक तरीके से perfectly काम करता है so friends अगर अभी बात करते हैं हम इसके price की तो 85,000 रुपीज इसका price है और under 1 lakh मुझे नहीं लगता कि कोई भी device ऐसी है जो कि इसका मुकाबला कर सकती हो and मैं पूरी तरह से satisfied हूँ इससे आप में से कोई भी अगर इसे purchase करना चाता है तो आपको 85 की cost इसकी पड़ती है तो आप अगर order करना चाहें तो कर सकते हैं करने के लिए नीचे दिए के WhatsApp नंबर पर message भी किया जा सकता है या फिर नीचे दिए के Instagram handle पर जाकर आप हमारी sales team से भी बात कर सकते हैं और वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बड़े वाला धन्यवाद है और साथ ही आपसे एक request भी है कि इस वीडियो को यादा से यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में वीडियो को like जरूर करें और comment करके जरूर बताएं कि आपको ये device कैसी लगी और अगर आप प्लीज चैनल को subscribe जरूर कीजेगा और bell icon को जरूर दबाईएगा और मैं आपसे मिलूंगा अगली वीडियो में अभी के लिए आपसे इजाज़त चाहूंगा आप स्वस्त रहें और मस्त रहें जैहन दोस्तों